दोस्तों हमारे पीछले वीडियो में हमने पर्यावरन प्रदूसर्ण के बारे में जाना था जिसमें हमने जल प्रदूसर्ण और वायू प्रदूसर्ण के बारे में जाना था आज इस वीडियो में हम अन्य दूसरे प्रदूसर्ण के बारे में जानेंगे सबसे पहले प्रदूसन क्या होता है प्रदूसन का अर्थ है हवा पानी मिट्टी आदि का आवांचित द्रव्यों से दुसित होना अब हम जानेंगे ध्वनी प्रदूसर्ण किसे कहते हैं जब ध्वनी की तीब्रता आधिक हो जाती है तो वह कानों को अप्रिय लगने लगती है इस आवांचनी अत्वा उच्च तीब्रता वाली ध्वनी को ही सोर कहते है सोर से मनुस्यों में असांती तथा बेचैनी उत्पन्न होती है साथ ही साथ कारी छम्ता पर भी प्रतिकूल प्रभाव परता है वस्तुता सोर वह आवांचनी ये ध्वनी है जो मनुस्य को अप्रिय लगे तथा उसमें बेचैनी तथा उद्वीगनता पैदा करती हो प्रितक प्रितक वेक्तियों में उद्वीगनता पैदा करने वाली ध्वनी की तिब्रता अलग-अलग हो सकती है ध्वनी प्रोदूसर्ण के क्या-क्या कारण होते हैं रेल इंजन, हवाई जाहाज, जेनरेटर, टेलीफोन, टेलीवीजन, वाहन, लाउड स्पीकर, आधुनिक मसीने ध्वनी प्रदूसन का क्या प्रभाव पड़ता है? लंबे समय तक ध्वनी प्रदूसन के प्रभाव से स्रावन सक्ति का कमजोर होना सीरदर्द, चीरचिडापन, उच्चरक्त, चाप, तथा मनोवे ज्यानिक दोस्त उत्पन होने लगते हैं लंबे समय तक ध्वनी प्रदूसन के प्रभाव से स्वाभाविक परिसानिया बढ़ जाती है ध्वनी प्रदूसन को रोकने के क्या क्या उपा है? लोगों में ध्वनी प्रदूसन से होने वाले रोगों के बारे में जागरूप करना चाहिए कम सोर करने वाले मसीन तथा उपकरनों का निर्मान एवम उपयोग करना चाहिए अधिक ध्वनी उत्पन करने वाले मसीनों को ध्वनी निरोत कमरे में लगाना चाहिए तथा कर्मचारियों को ध्वनी आवसो सक्तत्तो एवं कर्ण बंदकों का उप्योग करना चाहिए उद्योगों एवं कारखानों को सहरों या आबादी से दूर इस्तापित करना चाहिए वाहनों में लगे औरनों को तेज बजाने से रोका जाना चाहिए मसीनों का रख रखाव सही डंग से करना चाहिए भूमी प्रदूसर्ण या म्रिदा प्रदूसर्ण किसे कहते हैं भूमे के भौतिक रसायनी किया जैविक गुणों में ऐसा कोई अवांचनिय परिवर्तन जिसका प्रभाव मानव तथा अन्य जीवों पर पड़े या जिससे भूमी की गुणवत्ता तथा उपयोगीता नश्टो भूमी प्रदूसर्ण कहलाता है इसके अंतरगत घरों से पूड़ा करकट तथा धून, रद्धी, कांच की सीसिया, पॉलिथीन की थैलिया, प्लास्टिक के डब्बे, अध, जली, लकडी, चूले की राक, इत्यादी सामिल होते हैं भूमी प्रदूसर्ण के कारण क्या हो सकते हैं क्रिसी में उर्वर को, रसायनों तथा कीट नासों को का अधिक प्रयोग, ओध्योगिक इकायो, खानों तथा खदानों द्वारा निकले ठोस कचरे का विसर्जन, कागश तथा चीनी मिलों से निकलने वाले प्रदार्थों का निप्टन, जो मिट्टी द्वारा असोसित न करने के कारण स्वास्त के लिए हानी कारक, भू इस खलन से होने वाली हानिया, जल तता वायू प्रदुसर्ण में ब्रिद्धी, भूमी प्रदुसर्ण को रोकने के उपाए, मृत प्राणियों, घर के कूड़ा करकट, गोबर आदी को दूर गड़े में डालकर ढग देना चाहिए, हमें खेतों में सौच नहीं करना चाहिए, बलकि घर के अंदर सौचाले की वेवस्ता होनी चाहिए, मकान वा भावन को सड़क से कुछ दूरी पर बनाना चाहिए, निदा अपरदन को रोकने के लिए आस-पास घास एवं छोटे-छोटे पौधे लगाना चाहिए घरों में साख सबजी काउपियों करने से पहले धोना चाहिए, गाउं में गोबर गैस सहीं अंतर अर्थात गोबर द्वारा गैस बनाने को प्रोटसाहन देना चाहिए, इससे इंधन के लिए गैस भी मिलेगी तथा गोबर खाद भी, ठोस प्रदात अर्था टीन, तांबा लोहा, काच, आदी कुम्रिदा में नहीं दबाना चाहिए, तो आज के लिए बस इतना ही